Welcome to backbenchers guys, I am your mentor Ashutosh jha। तो आज का हमारा टॉपिक क्या है, what is torque। तो बेसिकली आगे जो हम डेरिवेशन पढ़ने वाले हैं उसमें हमें इसके बारे में जानना ज़रूरी है कि इसके बेसिक्स क्या होते हैं। तो हम आज पढ़ेंगे torque क्या होता है। तो torque क्या होता है, torque is a rotational effect of force. मतलब किसी ऑब्जेक्ट पे अगर फोर्स लग रहा है किस वे में, रोटेशनल वे में, तो हम उसे बोलते हैं torque. जैसे कि ये एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है, इस पे फोर्स लग रहा है किधर, एक तो फॉरवर्ड और एक बैकवर्ड डायरेक्शन में, तो इस पे torque क्या होएगा, जीरो होगा, क्योंकि इसमें कोई रोटेशन नहीं है। सेकंड हम बात करते हैं इसकी जिसमें अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है ऊपर और नीचे, यानी अपवर्ड और डाउनवर्ड, तो यहाँ पे भी रोटेशन नहीं हो रहा ऑब्जेक्ट में, तो टाउ क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। थर्ड बात कर रहे हैं जब फोर्स क्या हो सेम डायरेक्शन में हो तो भी टाउ जीरो होता है। टाउ कब इफेक्ट करेगा, जब दो अपोजिट डायरेक्शन में एंड साइड से किसी ऑब्जेक्ट के फोर्स लग रहा हो, तो ये जो फोर्स है ये अपवर्ड डायरेक्शन में इसको आगे की तरफ घुमाएगा और ये इस तरफ, तो यहाँ पे क्या आएगा, रोटेशन होगा, इसकी वजह से इस पे क्या लगता है, torque लगता है। तो torque को कैसे लिखते हैं, torque होता है मैग्नीट्यूड ऑफ आइदर फोर्स, यानी दो फोर्स लग रहे हैं, एक एफ इधर लग रहा है और एक इधर लग रहा है, एफ वन एफ टू। तो magnitude of either force and perpendicular distance between the forces, मतलब ये जो फोर्स लग रही है इनके बीच का ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस और इसका मल्टीप्लाई किससे, दोनों में से किसी एक फोर्स के साथ। तो हम बात करते हैं इसमें किसकी, इक्विलिब्रियम की। तो हमारे पास दो तरीके के इक्विलिब्रियम होते हैं, एक तो होता है ट्रांसलेशन मोशन के लिए और एक रोटेशनल के लिए। ट्रांसलेशन हम पहले पढ़ चुके हैं, इसमें क्या होता है, इसमें फोर्स जो एफ नेट होता है वो कांस्टेंट हो जाता है, जिसमें हम वर्क डन कैसे निकालते हैं, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो अगर फोर्स कांस्टेंट है और मुझे उसे एज अ वेरिएबल यूज करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे उसे इंटीग्रेशन में यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसे मैं D W is equals to integration of F dot D X लिख सकता हूँ। तो यहाँ पे ये जो पूरा टर्म है ये एज अ वेरिएबल ट्रीट होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, रोटेशनल मोशन की। तो रोटेशनल मोशन में जो टी नेट होता है, यानी torque जो होता है नेट, वो कांस्टेंट होता है, लेकिन अगर इसे एज अ वेरिएबल यूज करना है तो हम कैसे यूज करेंगे, इंटीग्रेशन के साथ। D W is equal to tau dot D theta. ये क्या है, ये है डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट है जब किसी ऑब्जेक्ट पे torque लग रहा हो, ठीक है। अगला टॉपिक क्या है, यहाँ हम पढ़ रहे हैं torque on a dipole placed in a uniform electric field. मतलब ये एक electric field है, इसमें एक dipole है। dipole क्या था, अगर आपको dipole के बारे में जानना है तो ऊपर आई बटन पे जाके चेकआउट कर सकते हैं मेरी पिछली वीडियो। तो dipole होता है जिसमें हमारे पास दो चार्जेस होते हैं अपोजिट, यानी एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, ठीक है। तो हमने इसे यहाँ पे प्लेस करा है electric field में, जो पॉजिटिव से निकल रही है नेगेटिव की तरफ जा रही है, ठीक है। और इनके बीच का डिस्टेंस क्या है, टू ए है। तो जो क्यू ई फोर्स है, यानी जो बी पे फोर्स लग रहा है वो किधर लग रहा है, इस डायरेक्शन में, ठीक है। और जो इधर ए पे लग रहा है वो किधर लग रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में। तो क्योंकि ये दोनों डायरेक्शन अपोजिट है, जैसे मैंने यहाँ पे बनाया था, तो यहाँ पे क्या होएगा, रोटेशन होगा, ठीक है। और अगर ये रोटेशन electric field के अंदर हो रहा है तो फोर्स क्या होता है electric field में, ये होता है क्यू ई।
ठीक है। तो यानी कि अगर मैं टाउ की बात करूँ तो टाउ होता है फोर्स इंटू में परपेंडिकुलर डिस्टेंस। फोर्स हमें पता चल चुका है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस कैसे निकालेंगे, ये है परपेंडिकुलर डिस्टेंस, मतलब अगर मैं ट्राइंगल को लूँ ए बी एम, कौन सा ए बी एम, तो इसमें ये जो ए एम है ये क्या है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस है इस ऑब्जेक्ट के दोनों फोर्सेस के बीच का। तो इसको निकालने के लिए क्या है, मेरे को जस्ट इस थीटा को यूज करना है। कैसे, tau is equals to force हो गया क्यू ई और डिस्टेंस हो गया ए एम, ये वाला डिस्टेंस, ठीक है। तो ए एम के लिए ये ट्राइंगल ले लिया, ट्राइंगल में थीटा लिया क्यों, यहाँ पे जो थीटा है ये मेरे को ये वैल्यू दे देगा क्योंकि मेरे पास हाइपोटेनियस पहले से है। टू ए, टू ए कैसे आया वो आपको dipole वाली वीडियो में पता पता चल जाएगा। तो sine theta is equals to होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, हमें चाहिए परपेंडिकुलर और हमें ये दो वैल्यू क्या गिवन है, तो एच को इधर मल्टीप्लाई करेंगे और ये परपेंडिकुलर आ जाएगा, यानी कि ए एम आ जाएगा, ए एम आ जाएगा टू ए साइन थीटा। इसको जस्ट पुट कर देना इस इक्वेशन में टाउ वाली, तो यहाँ पे tau is equal to Q E into two A sine theta. और क्योंकि हमें पहले से पता है जो dipole होता है, dipole मोमेंट वो कैसे निकलता है, P is equals to Q dot two A, यानी कि जो चार्ज होता है आइदर चार्ज का मल्टीप्लिकेशन उसके बीच के डिस्टेंस से। तो हम इसे रिप्लेस कर देंगे किसकी जगह पे, ये Q A sorry Q into two A के साथ, तो टाउ आ जाएगा पी ई साइन थीटा। ये इंपॉर्टेंट है किनके लिए, ये जो क्वेश्चंस होते हैं इसके बेसिस पे क्वेश्चन आते हैं रोटेशनल पे, तो वहां पे ये फॉर्मूला बहुत काम आता है पी ई साइन थीटा, ठीक है। तो ये हमने क्या निकाला, ये हमने निकाला torque on a dipole placed in uniform electric field. आगे हम देखते हैं इस पे कुछ पॉइंट्स। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो उसे सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को भी लाइक कर दें और comment सेक्शन में बताएं आपको मेरी वीडियोस कैसे लग रही है ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिले, ठीक है। तो आगे हम बात करते हैं कुछ स्पेशल पॉइंट्स की जो torque के ऊपर ही होती है, ठीक है, torque. तो पहला क्या है, अभी हमने इसको डिराइव करा, टाउ इज इक्वल टू क्या होता है, पी साइन थीटा, ठीक है। तो अगर मैं एक प्लेन की बात करूं यानी एक्स और वाई एक्सिस पे, तो इस पे ये क्या है, ये मैंने बनाया जहाँ पे 90 डिग्री पे ये क्या है, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस, जेड एक्सिस है, ठीक है। इस पे ये टाउ लग रहा है और ये रोटेशन हो रहा है। तो इससे पता क्या पड़ रहा है कि जो मेरा टाउ है ये परपेंडिकुलर है किसके, पी के। पी क्या था, dipole, और जो मेरा टाउ है वो electric field के भी परपेंडिकुलर है। तो अगर ये दोनों के परपेंडिकुलर है तो मैं इसको लिख सकता हूँ tau vector is equals to P vector cross product E vector, ठीक, क्योंकि ये क्या है, साइन थीटा है, साइन थीटा में क्रॉस प्रोडक्ट आता है और कॉस थीटा में आता है डॉट प्रोडक्ट। सेकेंड हम बात करते हैं मैक्सिमम torque. मैक्सिमम torque कब लगेगा, अगर कोई ऑब्जेक्ट electric field में है और जो एंगल बन रहा है, अगर एंगल बन जाए कितना 90 डिग्री, क्योंकि जो हमारा साइन 90 होता है वो मैक्स होता है कितना 1, जब थीटा 90 हो जाए तो उस जगह पे इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी और टाउ हो जाएगा पीई जो कि मैक्स होगा, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इक्विलिब्रियम की। तो इक्विलिब्रियम में दो स्टेट आती है, एक स्टेबल और एक अनस्टेबल। तो स्टेबल में क्या होता है कि लेट ये एक है, ठीक है, सॉरी ये है, इसमें ऑब्जेक्ट रखा है यहाँ पे, ठीक है, ये एक प्लेन है।
तो यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट क्या मूव नहीं करेगा, ना इधर ना इधर, मतलब वो अपनी जगह पे स्टेबल है, स्टेटिक है। तो ये electric field में हमने दो हमने क्या dipole रखा, अब dipole में electric field के साथ ही जा रही है, ठीक है। तो electric field और dipole में दोनों में एंगल क्या है, जीरो है। तो यहाँ पे थीटा कितना आएगा, जीरो आएगा। तो जीरो होने पे टाउ भी जीरो हो जाएगा, क्योंकि साइन जीरो क्या होता है, जीरो होता है। अनस्टेबल की बात करूं तो अनस्टेबल में क्या है, ये प्लेन है, इस पे ये ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो ऑब्जेक्ट या तो इधर जाएगा या इधर जाएगा, ये स्टेबल नहीं है। तो ऐसा कब होगा कि जो मेरे dipole है, dipole रखे तो सेम ऐसे ही है, लेकिन जो मेरा पॉजिटिव चार्ज है वो क्या है, वो पॉजिटिव के क्लोज है और नेगेटिव चार्ज नेगेटिव के क्लोज है। तो इस पर फोर्स किधर लगेगा, एक फोर्स तो इधर लगेगा, एक फोर्स इधर, मतलब जैसे यहाँ पे एक इधर लग रहा था और एक इधर, तभी तो थीटा जीरो हुआ था, बट यहाँ पे दोनों अपोजिट डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो थीटा हो जाएगा 180, और 180 में भी साइन 180 जीरो होता है, तो टाउ तो जीरो ही आएगा, लेकिन ये अनस्टेबल होगा, ठीक है। फोर्थ हम बात करते हैं net force on a dipole in a uniform electric field is zero. तो भाई देखो, जैसा मैंने अभी बोला, हमने फॉर्मूले में पढ़ा था टाउ होता क्या है, ये होता है magnitude of either force. Either force का मतलब क्या है, यहाँ पे आपके पास कोई ऐसा नहीं है कि आपको दोनों में से कोई एक फोर्स ऐसे ही चुनना है, दोनों फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो कॉमन है, तो कॉमन है मतलब वो इक्वल है, बस उनका डायरेक्शन में फर्क होता है, डायरेक्शन मतलब सॉरी डायरेक्शन बिहेवियर में फर्क होता है, ये आइदर नेगेटिव आइदर पॉजिटिव। तो जो यूनिफॉर्म होता है, लाइक ये एक electric field जा रही है जहाँ पे ये दो चार्जेस रखे हैं, माइनस क्यू और प्लस क्यू। प्लस क्यू पे अगर ये मैंने एक electric field मान लिया, पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, तो ये एक फोर्स इधर लग रहा है, एक फोर्स इधर लग रहा है, और इन दोनों का जो नेट आएगा, नेट क्या आएगा, जीरो आएगा। Q E plus minus Q E, ये क्या आ गया, जीरो आएगा। कब, जब ये uniform electric field में हो। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है net force on a dipole placed in a non uniform electric field is non zero. मतलब क्या है कि अगर किसी dipole को नॉन uniform electric field में प्लेस किया जाए तो जो उस पे, उस पे क्या होगा, जो नेट फोर्स लगेगा वो नॉन जीरो लगेगा। कैसे कि अभी क्या, अभी अपन इस डायग्राम को कंसीडर करते हैं, तो इसमें हुआ क्या है कि ये electric field जा रही है और यहाँ आगे की तरफ क्या है, ये ज़्यादा क्लोज है और इधर क्या है थोड़े दूर दूर है, तो दोनों जगह क्या electric field क्या होगी, अलग अलग होगी। इसलिए मैंने इसको बोला है ई डैश, इसको बोला है ई। तो ये हो, ये है क्या, बेसिकली ये electric field लाइन की प्रॉपर्टी होती है जिसमें अगर electric field लाइन ज़्यादा क्लोज हो तो उनकी स्ट्रेंथ क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो ये क्या था, relative closeness of electric field line will determine the strength of electric field. तो अगर आपको इस प्रॉपर्टीज और electric field लाइन की सारी प्रॉपर्टीज के बारे में और जानना है और आपको अपने कंसेप्ट को क्लियर करना है तो आप ऊपर आई बटन पे जाके मेरे उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे हम देखते हैं, इसके बीच में dipole रखा है प्लस क्यू और माइनस क्यू। इस माइनस क्यू पे जो फोर्स लगेगा वो किधर लगेगा, बैकवर्ड डायरेक्शन में, माइनस क्यू ई, और ये ई डैश है यानी ये वाला electric field. और इधर क्या लगेगा, प्लस क्यू ई, क्योंकि फोर्स तो क्या होता है, फोर्स क्यू ई होता है, हमारा क्यू सेम है क्योंकि क्यू क्या है, मैग्नीट्यूड है और चेंज हो रहा है electric field. तो इधर लगेगा प्लस क्यू ई, हमने दोनों फोर्स निकाल लिए क्यू ई डैश और क्यू ई।
तो जैसा कि देख के पता पड़ रहा है property of electric field line से कि जो ई है वो कम है किससे, ई डैश से, यानी यहाँ पे electric field ज़्यादा है, इधर कम है। तो जो एफ नेट आएगा यानी दोनों का डिफरेंस, वो ऑफकोर्स इसकी वजह से क्या आएगा, कुछ वैल्यू आएगी। अगर मैं क्यू भी कॉमन कर लूँ तो भी ई डैश माइनस ई ये कभी भी जीरो नहीं हो पाएगा, क्योंकि दोनों electric field क्या अलग अलग है। तो इसका मतलब F net is not equals to zero. तो इससे पता क्या पड़ रहा है, it shows both translational and as well as rotational motion. मतलब क्या है, यहाँ पे जो पहले था, पहले हमने क्या पढ़ा, uniform electric field में जीरो आ रहा था। क्यों आ रहा था? क्योंकि वो हमें नो ट्रांसलेशन शो कर रहा था। नो ट्रांसलेशन में हमने क्या पढ़ा था, एफ नेट जीरो हो जाता है, सॉरी कांस्टेंट हो जाता है, जीरो नहीं। लेकिन इस वाले में क्या, अगर ये नॉन जीरो है तो इट मीन रोटेशनल ट्रांसलेशन में क्या, ट्रांसलेशन में एफ नेट कांस्टेंट हो रहा था और हम वेरिएबल बनाने के लिए क्या कर रहे थे, हम उसे एज अ इंटीग्रेशन यूज कर रहे थे। अगर आपको समझना है तो आप वीडियोस को पीछे करके दोबारा चेकआउट करें ताकि आपको ये चीज़ बेहतर समझ में आएगी। और रोटेशनल में क्या होता है, रोटेशनल में जो torque नेट होता है यानी टाउ नेट, वो कांस्टेंट हो जाता है और उसको भी हम क्या करते हैं, वेरिएबल की तरह यूज करने के लिए इंटीग्रेशन के साथ इस्तेमाल करते हैं।